Neelkanth varni, कोई कहता है कि अहम ब्रह्मास्मि, यानी कि हमारी आत्मा ही ब्रह्म है, तो कोई सिखाता है कि हमारी आत्मा ही परमात्मा है। यदि ऐसा ही है तो हमें अपने अंदर परमात्मा का साक्षात्कार या कोई अनुभव क्यों नहीं होता है?
वास्तव में आत्मा, ब्रह्म और परमात्मा एक ही नहीं, परंतु तीन अलग-अलग तत्व हैं। जैसे म्यान और उसके अंदर रखी हुई तलवार अलग-अलग वस्तुएं हैं, वैसे ये शरीर और उसके भीतर बसी आत्मा दोनों अलग-अलग तत्व हैं। आत्मा ही आपका वास्तविक स्वरूप है, जो इस नाशवंत शरीर के सभी लक्षणों और भावों से स्वतंत्र और अप्रभावित है। आत्मा यानी जीव से परे ईश्वर तत्व है, ईश्वर से परे माया है और माया से परे ब्रह्म तत्व है और इन सबसे परे एक तत्व है सर्वोपरि परब्रह्म परमात्मा।